KABHI KHUSHI KABHIE GHAM. Hindi movie समीक्षा। KABHI KHUSHI KABHIE GHAM, जिसे शुरुआती अक्षर K3G के नाम से भी जाना जाता है, 2001 की हिंदी भाषा की पारिवारिक ड्रामा film है, जो Karan Johar द्वारा लिखित और निर्देशित है और Yash Johar द्वारा अपने बैनर Dharma Productions के तहत निर्मित है। film में AMITABH BACHCHAN, Jaya Bhaduri, SHAH Rukh Khan, Hrithik Roshan, Kajol, Kareena Kapoor और Rani Mukerji हैं। यह एक भारतीय बहुकरोड़पति परिवार की कहानी बताती है, जो अपने से कम सामाजिक आर्थिक समूह की लड़की से अपने दत्तक पुत्र की शादी को लेकर परेशानियों और गलतफहमियों का सामना करता है। film का स्कोर बबलू चक्रवर्ती द्वारा तैयार किया गया था, जिसमें संगीत जतिन ललित, संदेश शांडिल्य और आदेश श्रीवास्तव द्वारा दिया गया था और गीत समीर और अनिल पांडे द्वारा लिखे गए थे। KABHI KHUSHI KABHIE GHAM को tagline it's all about loving parents के साथ प्रचारित किया गया था। यह film दिसंबर 2001 में रिलीज हुई थी। यह film घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक बड़ी व्यावसायिक सफलता के रूप में उभरी। इसे आलोचकों से मिश्रित समीक्षाएं मिलीं, जिन्होंने सिनेमेटोग्राफी, पोशाक डिजाइन, साउंड ट्रैक प्रदर्शन, भावनात्मक दृश्यों और विषयों की प्रशंसा की, लेकिन लंबाई और स्क्रिप्ट की आलोचना की। भारत के बाहर यह film अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय film थी, जब तक कि 2006 में जौहर की अगली निर्देशित film कभी अलविदा ना कहना ने इसका रिकॉर्ड नहीं तोड़ दिया। KABHI KHUSHI KABHIE GHAM ने अगले वर्ष लोकप्रिय पुरस्कार समारोहों में कई पुरस्कार जीते, जिनमें 5 पुरस्कार शामिल थे। फिल्मफेयर पुरस्कार। यशवर्धन यश रायचंद एक बिजनेस टाइकून हैं। वह अपनी पत्नी नंदिनी, अपने दो बेटों राहुल और रोहन के साथ-साथ अपनी मां लाजवंती और सास राजिंदर के साथ दिल्ली में रहते हैं। उनका परिवार अत्यधिक पितृसत्तात्मक है और परंपराओं का सख्ती से पालन करता है। राहुल को जन्म के समय यश और नंदिनी ने गोद लिया था। यह बात रोहन को छोड़कर घर में सभी को पता है। वयस्क राहुल लंदन में अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद घर लौटता है और उसे चांदनी चौक की जीवंत अंजलि से प्यार हो जाता है। राहुल को जल्द ही पता चलता है कि वह उसके प्यार का बदला लेती है।
हालांकि चूंकि वह कम आय वाली पृष्ठभूमि से है, इसलिए उसके पिता कभी भी इस रिश्ते को स्वीकार नहीं करेंगे। इस दौरान रोहन, जो अभी भी एक बच्चा है, को पारिवारिक परंपरा के अनुसार बोर्डिंग स्कूल जाता है। यश ने राहुल की उच्चवर्गीय बचपन की दोस्त नैना से शादी करने की अपनी इच्छा की घोषणा की। अंजलि के बारे में जानने के बाद यश उसकी स्थिति के कारण क्रोधित हो जाता है। राहुल ने उससे शादी न करने का वादा किया। हालांकि उसे पता चलता है कि अंजलि और उसकी छोटी बहन पूजा के पिता ओम की मृत्यु हो गई है और वह उन्हें पीछे छोड़ गया है। यश की दुश्मनी के बावजूद वह अनायास ही उससे शादी कर लेता है। जब वह उसे घर लाता है तो यश राहुल को उसकी गोद ली हुई स्थिति की याद दिलाते हुए उसे अस्वीकार कर देता है। इससे आहत होकर राहुल ने नंदिनी को रोते हुए अलविदा कहा और घर छोड़ दिया। रोहन को कभी भी इस बात का सच पता नहीं चला कि राहुल ने घर क्यों छोड़ा। दस साल बाद रोहन बोर्डिंग स्कूल से घर लौटा। आखिरकार उसे अपनी दादी लज्जो और राजिंदर से पता चलता है कि राहुल ने क्यों छोड़ा और यह तथ्य कि उसे गोद लिया गया है। इस अलगाव से अपने माता-पिता को जो दर्द हुआ है, उसे देखकर रोहन परिवार को फिर से एकजुट करने की कसम खाता है। उसे पता चलता है कि राहुल, अंजलि और पूजा लंदन चले गए हैं। वह आगे की पढ़ाई करने के लिए यश और नंदिनी से झूठ बोलकर वहां जाता है। राहुल और अंजलि का एक छोटा बेटा क्रिश है। पूजा किंग्स कॉलेज लंदन में पढ़ने वाली एक अत्याधुनिक दिवा है। वह और रोहन, जो अतीत में बचपन के दोस्त थे, राहुल और अंजलि के प्यार में पढ़ने के बाद फिर से एक हो गए। वह राहुल और अंजलि को घर वापस लाने की खोज में उसका समर्थन करती है। रोहन खुद को पूजा का भारत का दोस्त बताता है। सच्चाई को छिपाने के लिए रोहन द्वारा अपना परिचय यश के रूप में देने के बाद राहुल ने उसे अपने साथ रहने दिया। राहुल अपने बेहद बदले हुए अब वयस्क भाई को इतने सालों के बाद देखकर पहचान नहीं पाता है। इस बीच रोहन और पूजा करीब आते हैं और एक दूसरे के लिए भावनाएं विकसित करते हैं। आखिरकार राहुल को एहसास होता है कि रोहन उर्फ यश उसका भाई है।
रोहन उससे घर आने के लिए कहता है, लेकिन वह उसे यश की बात याद दिलाते हुए मना कर देता है। रोहन यश और नंदिनी को लंदन आमंत्रित करता है और उन सभी को एक ही मॉल में लाने के लिए एक गुप्त पुनर्मिलन की व्यवस्था करता है। नंदिनी और राहुल का भावनात्मक पुनर्मिलन हुआ। हालांकि जब यश अपने साथ राहुल, अंजलि और पूजा को देखता है तो वह रोहन पर क्रोधित हो जाता है और उनका टकराव ठीक नहीं होता है। नंदिनी पहली बार यश के सामने खड़ी हुई और उससे कहा कि उसने राहुल को अस्वीकार करके और परिवार को तोड़कर गलत किया है। अपनी दादी की मृत्यु के बाद रोहन और पूजा राहुल और अंजलि को घर आने के लिए मनाते हैं। नंदिनी उनका उचित स्वागत करती है। जब राहुल यश के पास जाता है तो यश राहुल को अस्वीकार करने के अपने गलत काम को स्वीकार करता है और रोते हुए माफी मांगता है और राहुल को बताता है कि वह हमेशा उससे प्यार करता था। राहुल यश को माफ कर देता है, जो बाद में अंजलि से उस समय उनकी शादी को मंजूरी न देने के लिए माफी मांगता है। रोहन और पूजा जिन्हें प्यार हो गया था, बाद में शादी कर लेते हैं। परिवार राहुल और अंजलि की शादी का देर से जश्न मनाता है। इस प्रकार वे एक साथ खुशी से रहते हैं और रोहन और पूजा की शादी भी।